इस महीने की 27 तारीख को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में होने वाली नीति आयोग की बैठक का विपक्ष के मुख्यमंत्रियों ने बहिष्कार किया है। हालांकि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी बैठक में शामिल होकर केंद्र सरकार के प्रति अपना विरोध दर्ज करवाएंगी। विपक्ष का यह आरोप है कि आम बजट में गैर एनडीए शासित राज्यों की अनदेखी की गई है और इसी कारण वो इस बैठक के विरोध में इस बैठक का बहिष्कार करेंगे। इसमें तमिलनाडु, कर्नाटक, तेलंगाना, हिमाचल प्रदेश और पंजाब सहित तमाम विपक्ष शासित राज्य शामिल हैं। इन गैर एनडीए शासित राज्यों का यह कहना है कि मोदी सरकार ने सत्ता में बने रहने के लिए इस बजट में केवल बिहार और आंध्र प्रदेश पर विशेष ध्यान दिया, अन्य राज्यों की मांगों पर कोई ध्यान नहीं दिया गया। गौरतलब है कि कर्नाटक की कांग्रेस सरकार पहले ही केंद्र सरकार के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा चुकी है। राज्य सरकार ने मेरा कर मेरा अधिकार अभियान चलाया था। उसने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल करके कहा कि केंद्र सरकार संघीय ढांचे की भावनाओं के अनुरूप राज्य को उचित सहायता नहीं दे रही। अब बड़ा सवाल यह है कि क्या बैकफुट पर है मोदी सरकार? देखिए, सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या विपक्ष के मुख्यमंत्रियों द्वारा इस बैठक का बहिष्कार करने का कुछ असर होगा? इस सवाल पर आने के पहले हमें नीति आयोग को थोड़ा समझना होगा। दरअसल केंद्र में 2014 में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जब भाजपा की सरकार बनी थी, उसी के बाद 2015 में नीति आयोग की स्थापना की गई। नीति आयोग यानी कि national institution for transforming India है। इसकी स्थापना योजना आयोग को भंग करके की गई थी। योजना आयोग का काम केंद्र और राज्य की सरकारों को देश की जरूरत के हिसाब से तमाम योजनाएं बनाने में वित्त मंत्रालय और भारत सरकार का सहयोग करना था। लेकिन मोदी सरकार ने इसे खत्म कर दिया और उसके बाद नीति आयोग का गठन किया गया और इसका काम मुख्य रूप से एक थिंक टैंक का हो गया है। नीति आयोग अब सरकार के विभिन्न कार्यक्रमों और नीतियों के बारे में इनपुट्स उपलब्ध करवाता है। इसका बजट निर्माण या फिर सरकार के वित्तीय कामकाज में कोई हस्तक्षेप नहीं होता। नीति आयोग का मकसद भारत सरकार और राज्यों को एक मंच उपलब्ध करवाना है। यहां पर सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश एक साथ बैठकर राष्ट्रीय हित में नीतियों के निर्माण को लेकर अपनी बात रखते हैं। अब देखिए, नीति आयोग की बैठक, प्रधानमंत्री इस आयोग के अध्यक्ष रहते हैं। उनकी अध्यक्षता में हर साल इसकी गवर्निंग काउंसिल की बैठक होती है और केंद्रीय सचिवालय की ओर से जारी एक आदेश के तहत इस काउंसिल की स्थापना की गई है। इसमें सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, केंद्र शासित प्रदेशों के उपराज्यपाल और प्रशासक सदस्य हैं। अब तक इस गवर्निंग काउंसिल की आठ बैठकें हो चुकी हैं और इस बैठक में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, विभिन्न सेक्टर, विभागों से जुड़े हुए विषयों और संघीय मुद्दों पर चर्चा की जाती है। बैठक का मकसद राष्ट्रीय विकास के एजेंडे को आगे बढ़ाना है।
अगला सवाल कि बहिष्कार से आखिर होगा क्या? देखिए, कुल मिलाकर नीति आयोग कोई संवैधानिक संस्था नहीं है। इसकी बैठक में कोई मुख्यमंत्री शामिल हो या ना हो, इसके लिए वो बाध्य नहीं है। नीति आयोग केंद्र और राज्य सरकारों के लिए एक कंसल्टेंसी एजेंसी के रूप में काम करता है। अब ऐसे में विपक्ष के मुख्यमंत्रियों के भाग नहीं लेने से इसकी सेहत के ऊपर कोई असर नहीं पड़ेगा। हाँ, इतना जरूर है कि इसमें वो राज्य अपनी बात नहीं रख पाएंगे जो शामिल नहीं होंगे। तो कुल मिलाकर के पूरी तरह से एक राजनीतिक मसला है, इसमें भाग लेने या ना लेने से किसी की सेहत पर कोई असर नहीं पड़ेगा। पिछली बैठक से भी दूर थे कई मुख्यमंत्री। देखिए, 2023 में गवर्निंग काउंसिल की आठवीं बैठक जो हुई थी उसमें भी कई मुख्यमंत्री गायब थे। उसमें पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान, बिहार के सीएम नीतीश कुमार, तेलंगाना के तात्कालिक सीएम केसीआर, राजस्थान के तत्कालिक सीएम अशोक गहलोत और केरल के सीएम पिनरई विजयन का नाम शामिल है।